तो हेलो एंड welcome guys, कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। तो गाइस आज मैं आप लोग को एक ट्रिक बताने वाला हूं जिससे आप लोग अपने Amazon pay balance को बैंक में ट्रांसफर कर सकते हो। जी हाँ गाइस, अगर आप लोग के पास भी Amazon pay balance पड़ा हुआ है एंड आप लोग अगर उसको निकालना चाहते हो तो ये वीडियो आप लोग के काम की होने वाली है। वीडियो को आप लोग पूरा देखना। तो चलिए गाइस जल्दी से वीडियो को शुरू कर लेते हैं। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप लोग को बताना चाहता हूँ, हमारा एक टेलीग्राम चैनल है जिसकी लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अगर आप लोगों ने अभी तक उसको ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से उसको ज्वाइन कर लो, क्योंकि दोस्तों कोई भी ऑफर, बग या फिर टिप्स एंड ट्रिक्स आते हैं तो इनके अपडेट हमारे टेलीग्राम चैनल के ऊपर सबसे पहले दे दिए जाते हैं। अगर आप लोग को किसी भी ऑफर को मिस नहीं करना है तो हमारे टेलीग्राम चैनल को मस्ट ज्वाइन कर लेना। तो चलिए गाइस अभी जल्दी से आज की वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो guys Amazon pay to bank transfer करने के लिए सबसे पहले आप लोग को एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी होगी जिसका नाम है कॉम्प्रीफाई। तो आप लोग इस वाले एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो। डाउनलोड करके इसको ओपन करो एंड यहाँ पे गाइस आप लोग जो अपने मोबाइल नंबर एंड पासवर्ड वगैरह डाल करके साइन अप कर लो। तो इसको ओपन करने के बाद में गाइस आप लोग को जो रिचार्ज वाला सेक्शन दिख रहा है इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप लोग को mobile, D T H, Google Play वगैरह के बहुत सारे ऑप्शन मिल रहे हैं। तो गाइस इन्हीं ऑप्शन में आप लोग को एक डिजिटल गोल्ड का ऑप्शन भी दिख रहा है, तो आप लोग को इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद में गाइस यहाँ पे आप लोग को अपनी डिटेल डाल देनी है, जैसे कि अपने मोबाइल नंबर। Then आप लोग को नीचे की तरफ जो है ऑपरेटर के अंदर सेव गोल्ड को सेलेक्ट कर लेना है। एंड इसके बाद में गाइस नीचे की तरफ में आप लोग को वैल्यू के अंदर जो है अमाउंट डालनी है, यानी कि जितने पैसे आप लोग अमेज़न से बैंक में ट्रांसफर करना चाहते हो वो अमाउंट आप लोग को यहाँ पे डाल देनी है। Then आप लोग को सिंपली से रिचार्ज के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इसके बाद में आप लोग के सामने बहुत सारे के पेमेंट मेथड आ जाएंगे एंड गाइस इन्हीं के अंदर आप लोग को Amazon Pay का ऑप्शन भी दिख जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग को Amazon Pay वाले ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेना है एंड इसके बाद में आप लोग को सिंपली से पे के ऊपर क्लिक कर देना है। Then यहाँ पे आप लोग को अपने Amazon के mobile number and O T P वगैरह डाल करके लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन करते ही गाइस आप लोग को आपका टोटल Amazon Pay balance दिख जाएगा एंड यहाँ पे ऑटोमेटिकली वो सेलेक्ट हो जाएगा इस पेमेंट के लिए। तो आप लोग सिंपली से जो है पे के ऊपर क्लिक करके पेमेंट कर दो। एंड पेमेंट वेरिफिकेशन के लिए आप लोग के नंबर पे एक ओ टी पी आएगी, तो आप लोग ओ टी पी यहाँ पे डाल करके सिंपली से कंटिन्यू के ऊपर क्लिक कर दो। तो जैसे आप लोग ओ टी पी वगैरह डाल करके कंटिन्यू करोगे तो आप लोग का जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। तो अभी आप लोग को फिर से बैक आ जाना है। Then आप लोग को फिर से जो है रिचार्ज वाले सेक्शन पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे गाइस आप लोग को अगेन डिजिटल गोल्ड वाले सेक्शन पे चले जाना है। यहाँ पे आने के बाद देखिए आप लोग को जो गोल्ड प्राइस लिख करके आ रहा है उसके ऊपर दिख रहा होगा चेक गोल्ड ट्रांजेक्शन, तो आप लोग को इसके ऊपर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आने के बाद में आप लोग को ऊपर की तरफ में एक सेल गोल्ड का ऑप्शन दिख जाएगा, तो आप लोग को इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो गाइस अभी आप लोगों ने Amazon pay balance को यूज करके जो गोल्ड परचेज किया था उस वाले गोल्ड को सेल करना है। लेकिन जब आप लोग यहाँ पे गोल्ड परचेज करते हो तो उस गोल्ड बैलेंस को आप लोग तीन दिनों तक सेल नहीं कर सकते। तो तीन दिनों तक तो आप लोग को वेट करना पड़ेगा। इसके बाद में आप लोग इस वाले गोल्ड बैलेंस को सेल कर सकते हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे पहले से ही गोल्ड बाय करके रखा हुआ था जिसको मैं आप लोग को सेल करके दिखा रहा हूँ। आप लोग को भी जो है इसी प्रकार से इसको सेल करना है जैसे आप लोग के तीन दिन का टाइम पीरियड खत्म हो जाता है उसके बाद में। तो गोल्ड सेल करने के लिए सबसे पहले तो आप लोग को जो गोल्ड की वैल्यू है ग्राम्स के अंदर वो यहाँ पे एंटर कर देनी है। तो जैसे आप लोग यहाँ पे गोल्ड की जो वैल्यू है वो एंटर करोगे तो आप लोग का जो इंडियन रुपीज में कितना बनता है वो भी आप लोग को यहाँ पे दिख जाएगा। तो अभी देखिए आप लोग को नीचे की तरफ टाइप ऑफ ट्रांसफर के अंदर जो है चार से पांच तरीके मिल जाते हैं जिनके अंदर आप लोग इसको ट्रांसफर कर सकते हो, जैसे कि bank, U P I, Paytm wallet, Amazon pay wallet and MobiKwik wallet. तो आप लोग जिसमें भी ट्रांसफर करना चाहते हो उसको आप लोग सेलेक्ट कर लो। जैसे कि मैंने यहाँ पे यू पी आई को सेलेक्ट कर लिया है क्योंकि यू पी आई मुझे सबसे ज्यादा ईजी लगती है। Then आप लोग ने जो भी पेमेंट मेथड सेलेक्ट किया है उसकी डिटेल यहाँ पे आप लोग एंटर कर दो। लाइक अगर आप लोगों ने बैंक अकाउंट सेलेक्ट किया है तो आप लोग उसके अकाउंट नंबर और I F S C code enter कर दो। एंड अगर आप लोगों ने मेरी तरह यू पी आई को सेलेक्ट किया है तो आप लोग सिंपली से अपनी यू पी आई I D यहाँ पे एंटर कर दो। इसके बाद में आप लोग सिंपली से सेल गोल्ड के ऊपर क्लिक कर दो। जैसे आप लोग इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आपका जो गोल्ड है वो सेल हो जाएगा। एंड जो आप लोगों ने यहाँ पे पेमेंट मेथड सेलेक्ट किया था उसके अंदर जो है ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर वो पैसा ट्रांसफर हो जाएगा। लेकिन आप लोग को बता दूं ये जो टाइम है ना यहाँ पे लगता नहीं है, ये केवल बोलने के लिए ही है। आपका जो पैसा है वो केवल छह से सात घंटे के अंदर ही ट्रांसफर हो जाता है। जैसा ही देखिए मैं आप लोग को इसका पेमेंट प्रूफ भी दिखा रहा हूँ। मैंने रात को आठ बजे गोल्ड सेल किया था एंड सेम उसी रात को दो बजे मुझे पेमेंट भी मिल गया। तो इस तरह से गाइस आप लोग भी अपने Amazon pay balance को बैंक के अंदर ट्रांसफर कर सकते हो। लेकिन आप लोग ज्यादा अमाउंट ट्रांसफर करने के लिए इस वाली ट्रिक को यूज मत करना, क्योंकि यहाँ पे जो है टोटल आठ से दस परसेंट का चार्ज लगता है, जो कि बड़ी अमाउंट में बहुत ही ज्यादा हो जाता है। तो आप लोग हजार पांच सौ रुपए की छोटी अमाउंट ट्रांसफर करने के लिए इस वाली ट्रिक को काम में ले सकते हो। तो गाइस यही था आज की वीडियो में। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल के ऊपर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर देना। एंड गाइस टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर लेना क्योंकि हर छोटे मोटे ऑफर का अपडेट वहीं पे दिया जाता है। तो हम लोग मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा, जय हिंद, वंदे मातरम।